माता कलिशिया 17 नवंबर को हंगरी की संथ एलिजबेद का तिवहार मनाती है ये हंगरी के राजा अंध्रियस द्वितिया और उसकी पत्नी गेत्रूद की पुत्री थी ननी संथ एलिजबेद को बचपन में ही उनके धार्मिक माता पिता से गहरा इस्वर्य विश्वास, मा मर्यम के प्रति भक्ती तथा सभी खृस्तिय सद्गुन मिले थे किसी संथ महात्मा के भैसवानी के आधार पर छोटपन में ही उनकी मंगनी जर्मनी के थूरिंजिया के राजकुमार लुडविक के साथ कर दी गई थी अता कम उम्र में ही संथ एलिजबेद थूरिंजिया के वार्टबुग राजमहल में लाई गई ताकि भावी पती के साथ उसका भी सिक्षा दिक्षा और पालन पोसन हो सके वहां दर्वार में जो लोग संथ एलिजबेद को पसंद नहीं किये वे इनसे अच्छा बेवार नहीं किये पर वह सब बरदास्त करती रही पर राजकुमार लुडविग उनके साथ बहुत हमदर्दी रखते थे जब राजकुमार 21 साल के हुए और एलिजबेद 14 साल की थी तो उनका बिवाह हुआ कुछ लोग वह सुयोग्य वधु नहीं है इस तरह आरोप लगाकर इस बिवाह का बिरोद किये पर राजकुमार लुडविग उसे दिल से सुईकार किये और वे पती-पत्नी के रूप में बड़े प्रेम से रहते थे संथ एलिजबेद अपने इस बिवाह से बहुत खुश थी इसवर की कृपा से इनके तीन पूत्र हुए वह राजदरबार में एक आदर्स पत्नी, मा और रानी के रूप में काम की उनके हिर्दे में गरीबों यो बिमारों के प्रती विशेस जगह थी इसलिए हमेशा उनकी सेवा और मदद के लिए ततपर रहती थी वह प्रती दिन महल के सामने भूखों को भोजन खिलाती और नंगों के बीच कपड़े बांटती थी इन सारे भले कारेओं को करने में उन्हें आपार आनन और खुसी मिलती थी अपनी ब्यस्तता के बावजूद वह प्राथना के लिए समय निकालती और तपस्या में जीवन जीती थी कभी कभी कुछ लोगों को संत एलिजबेट के भले कारे बेकार लगते और वे चीड़ कर इनका बिरोद करते पर वह उनकी परवा नहीं करते और भले कारे जारी रखती थी कुछ लोग राणी के खिलाप उल्टा पुल्टा राजा से सिकायत भी करते पर राजा लुडविग उनके बातों पर ध्यान नहीं देते रानी के भले कारियों से राजा को भी अच्छा लगता था और एक अदभुत अच्छी अनुभुती होती थे अता संत ऐलिजबेद के भले कारियों में कभी भी बाधा नहीं डालते थे वरन वह खुले हिर्दे से उनका सह्यो करते थे एलिजबेद अक्सर राजा से कहा करते थे कि परुपकार द्वारा इस्वर की आसिस प्राप्त होती है जब तक हम गरीबों की आवसकता पूरा करेंगे तब तक हमें किसी चीज की कमी नहीं होगी बुड़े और बिमार लोगों के तकलीप को जानकर महल के नजदिक ही एक आस्पताल का निर्मान करवायाई ताकि खुद उनकी सेवा कर सके संत मती के सुसमचार अध्याए 25 पद संक्या 40 का अंस तुमने मेरे इन भायों में से किसी एक के लिए चाहे वह कितना ही छोटा क्यों ना हो जो कुछ किया वह तुमने मेरे लिए ही किया येसु के ये कथन संत एलिजबेट के मंदिल में छप गया था इसे से प्रेणा पाकर अपने सभी भले कार्यों को करती थी संत फ्रांसिस के बंधु जब जर्मनी आये वह उनके जिवन सैली को देखी और उनके प्रचनों को सुनी और उनसे बहुत प्रभावित हुई अता उसके तृतिय संग के प्रतम सदस्या भी बन गई राजा लुडविग को जर्मनी के राजा के साथ कुरूस यूद के लिए जाना पड़ा इसी दर्मियान वे बिमार हो गए और उनकी मृत्यू हो गई या उनके लिए बहुत दुखत समचार था संत एलिजबेद मात्रे 6 साल दंपत्य जीवन जीए बाद में उनका देवर जो राजा लुडविग का उत्रादिकारी बना संत एलिजबेद और उनके बच्चों के साथ निस्ठूर बिवहार करने लगा उनको राज महल से बाहर कर दिया इस तरह उसे दर दर भटकना पड़ा बाद में जब राजा लुडविग के मित्र और सहयोगी यूद से लोटे तो संत एलिजबेद की इस्तिती को जानकर अच्छा नहीं लगा वे उनके देवर पर दबाव बनाए और संत एलिजबेद के हिसे की जैदाद उनको मिली कुछ लोग उन्हें दुसरी बिवा करने की सलाह दी पर वे साफ इंकार कर दिये क्योंकि उनकी कुछ और सोच थी इसलिए उनके हिसे के धन से अपने बेटों की सिक्षा और भवस्य की ब्यौस्था करके संत फ्रांसिसकन धर्म समाज में परवेश ले और लोगों की सेवा, त्याद, तपस्या और प्राथना करते हुए अपने जीवन जीए मात्र चोबिस वर्ष की छोटी उम्र में ही इनका दिहान्त हो गया उनके कब्र के पास प्राथनाओं से कई चमतकार भी हुए 1235 स्वी में संत पिता गिरेगोरी नमें इन्हें संत एलिजबेद को संत घोसित किया संत एलिजबेद आध्यात्मिक साहस की धनी थी सभी धनी लोगों के लिए नमूना छोड़ गई कि किस तरह लोगों के कल्यान के लिए धन का सदुपयोग किया जा सकता है ये रोटियां बनाने वाले भिखारियों, दुलहनों और परपकार से जुड़े लोगों की सनरक्षी का संत है